Hello friends, Novel Study Center में आपका स्वागत है। आज से हम एक नया सीरीज स्टार्ट किए हैं जो कि क्लास सिक्स के NCERT History का समरी आपको बताएंगे, जो कि सभी Teaching Exam में आपको हेल्प करेगा। अगर आप CTET के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो क्लास सिक्स टू एट के लिए इसमें से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है History, पॉलिटिकल और ज्योग्राफी से, जो कि NCERT बुक से ही अधिकतर पूछा जाता है। तो इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा एग्ज़ाम की तैयारी करने में, और आप इससे तैयारी करने के बाद किसी अदर बुक पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम आज से ये नया सीक्वेंस लेकर आए हैं और आपको कैसा लगेगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा हमें। और ये लगातार आज से फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट किए हैं और आगे चलकर हम पूरे बुक और उसके बाद सिक्स सेवन एट ये तीनों क्लास के हम बुक History करवाएंगे पूरी डिटेल्स में। उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर का भी एक सीरीज लाएंगे जो कि आपको CTET एग्ज़ाम में हेल्प करेगा। तो चलिए देखते हैं, आज फर्स्ट चैप्टर है क्या, कब, कहाँ और कैसे। इसमें कुछ ऐसे चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ हैं जो कि हमें नहीं पढ़ना है और कुछ चीज़ जो CTET एग्ज़ाम में पूछा जाता है उसी को पढ़ना है और कुछ को छोड़ देना है। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्या है। यहाँ पर सबसे पहले है, कई लाख वर्ष पहले नर्मदा नदी के तट पर लोग रहते थे। आरंभिक लोग में से कुछ क्या थे, कुशल संग्राहक थे और जो आसपास का जंगल था उसके विशाल संपदा से परिचित थे और भोजन के लिए वे जड़, फल और जंगल के जो अन्य उत्पाद थे यहीं से संग्रह किया करते थे। उनका जो भोजन का, भोजन के लिए जो भी संग्रह करते थे वो जंगल, जड़ और फल से ही वो संग्रह करते थे। वे जानवरों के आखेट भी करते थे, यानी जानवर के शिकार भी करते थे। तो हम ये कहाँ पे हुआ था, सबसे पहले नर्मदा नदी के तट के, नर्मदा नदी के तट पर जो लोग रहते थे। तो आगे हम देखते हैं नर्मदा नदी, थोड़ा देख लेते हैं कहाँ पे है नर्मदा नदी। यहाँ पर आप देखेंगे नर्मदा नदी, ये, ये आप देख सकते हैं नर्मदा नदी है, उस ऊपर में विंध्य पर्वत है, ये भी आगे आएगा। ये अभी आप देख सकते हैं विंध्य पर्वत है, इस पे, इस पे भी कई बार सवाल पूछा जाता है। तो यहीं पे जो लोग नर्मदा नदी के तट के आसपास रहते थे, जो कुशल संग्राहक भी थे और जानवर के आखेटक भी थे। तो चलिए आगे हम देखते हैं। आगे है उत्तर पश्चिम की सुलेमान और किरथर पत-, पहाड़ी का पता लगाओ। आप यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर पश्चिम में जो सुलेमान और किरथर पहाड़ी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सुलेमान और किरथर पहाड़ी।
यहाँ पे ये सुलेमान पहाड़ी हो गया और ये यहाँ पे किरथर पहाड़ी हो गया, ठीक है। ये दो पहाड़ी हैं। इसमें क्या कहा जाता है, उत्तर पश्चिम का जो सुलेमान और किरथर पहाड़ी है, इस क्षेत्र में ऐसे स्थान है जहाँ पर 8000 वर्ष पूर्व स्त्री पुरुष ने सबसे पहले गेहूं तथा जौ जैसी फसलों को उपजाना प्रारंभ किया। कौन सी फसल का उपजाना प्रारंभ किया था? गेहूं और जौ जैसी फसलों का 8000 साल पहले, 8000 वर्ष पूर्व। तो ये क्वेश्चन बराबर आते रहता है कि कृषि का शुरुआत कब हुआ था? 8000 साल पहले कृषि का शुरुआत हुआ था। इसमें जो सबसे पहला फसल था जौ और गेहूं था, जिसको उपजाना प्रारंभ किया था। यहाँ के लोग भेड़, बकरी, बैल और अन्य पशु को भी पालतू बनाया, जैसे भेड़, बकरी, गाय, बैल और पशुओं को क्या चीज़ बनाया? पालतू बनाया था यहाँ के लोग। ये लोग कहाँ रहते थे? मुख्यतः गांव में ही रहते थे। उत्तर पूर्व में गारो और मध्य में विंध्य पहाड़ियों का भी पता लगाओ, यानी कि उत्तर पूर्व में जो गारो पहाड़ी है, उत्तर पूर्व में जो गारो पहाड़ी है और विंध्य पहाड़ी है, इसके बारे में भी हम देखते हैं। ये नर्मदा नदी के ऊपर आप देख सकते हैं, यहाँ पे विंध्य पर्वत है, विंध्य पहाड़ियाँ हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे गारो पहाड़ी, ये आप देख सकते हैं, ये गारो पहाड़ी है। तो इसी के बारे में बताया गया है। विंध्य पर्वत का पता लगा, पहाड़ियों का पता लगा। ये कुछ अन्य ऐसे क्षेत्र थे जहाँ पर कृषि का यहाँ पे भी विकास हुआ था, कृषि का यहाँ पे भी विकास हुआ था। उत्तर पूर्व में गारो और मध्य में विंध्य पहाड़ियाँ, जो कि आप देखेंगे उत्तर पश्चिम में जो सुलेमान और किरथर पहाड़ी है, वहाँ भी 8000 वर्ष पहले कृषि का शुरुआत हुआ था। और वहाँ पे कौन सी फसल उपजाया गया था आरंभ में? गेहूँ और जौ। और जो भारत में आप देखेंगे विंध्य पर्वत और गारो पहाड़ी है, यहाँ पे भी कृषि का विकास हुआ था। जहाँ सबसे पहले चावल उपजाया गया था वो विंध्य विंध्य के उत्तर में स्थित है। यानी कि सबसे पहले कौन सा फसल उपजाया गया था? चावल उपजाया गया था। वो कहाँ पे स्थित है? विंध्य के उत्तर में स्थित है, ठीक है, विंध्य के उत्तर में ये स्थित है। यहाँ पे आप देखेंगे जो चावल उपजाया गया था ये विंध्य पर्वत हो गया, और ये इसके बाद ये विंध्य पर्वत हो गया। यहाँ पे आप देखेंगे ये विंध्य पर्वत हो गया, और इसके उत्तर में ही चावल सबसे पहले उपजाया गया था। यहाँ पे कृषि की शुरुआत हुआ था। आगे हम देखते हैं, ये मैप आप देखते रहें और काफ़ी बार इससे क्वेश्चन भी पूछा जाता है। ईवीएस में आप सी वन टू फाइव तैयारी करेंगे तो उसमें ईवीएस में ये क्वेश्चन बराबर पूछा जाता है। मैप से चार पांच क्वेश्चन रहता है। आगे देखते हैं, मानचित्र पर सिंधु तथा इसकी सहायक नदियों का पता लगाओ। तो चलिए हम देखते हैं मानचित्र पर सिंधु और इसकी सहायक नदियाँ। यहाँ पे आप देखेंगे ये सिंधु है जो कि इसका बड़ा भाग पाकिस्तान में ही बहता है और इसकी जो सहायक नदी है सतलज है, रावी है, चिनाब है, झेलम है, ये सारे सहायक नदी हैं। यहाँ पे क्या चीज़ हुआ था आगे देखते हैं। सहायक नदी उसे कहते हैं जो आगे चलकर बड़ी नदी में मिल जाता है। ये मुख्यतः एक बात हुआ। और लगभग सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे आरंभिक नगर फले फूले थे। ठीक है, कब हुआ फला फूला था? सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व यहीं पे आरंभिक नगर, यानी कि आरंभिक नगर जो सिंधु नदी की सहायक नदी है, यहाँ पे आरंभिक नगर सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व फला फूला था। ठीक है, गंगा व इसकी सहायक नदी, गंगा व इसकी सहायक नदियों के किनारे तथा समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। ठीक है, नगरों का विकास 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। 2500 वर्ष पूर्व गंगा और इसकी सहायक नदियों तथा समुद्रवर्ती तटों में सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व क्या हुआ था? सिंधु और इसकी सहायक नदियों के आसपास आरंभिक नगर फले फूले थे और 2500 वर्ष पूर्व गंगा नदी और तथा समुद्रवर्ती इलाकों में नगरों का विकास हुआ था। इससे क्वेश्चन पूछा जाता है बार बार, आप इसको जरूर ध्यान दें। सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व और पच्चीस सौ वर्ष पूर्व सिंधु नदी के आसपास आरंभिक नगरों का विकास हुआ था और पच्चीस सौ वर्ष पूर्व गंगा और इसके सहायक और समुद्रवर्ती तटों में नगरों का विकास हुआ था। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखते हैं दक्षिण एशिया। दक्षिण एशिया के बारे में जानते थोड़ा। आधुनिक भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान और श्रीलंका, ये सारे देश जो है दक्षिण एशिया में आ जाता है। और अफगानिस्तान, ईरान, चीन, म्यांमार आदि पड़ोसी देशों को भी दर्शाता है। दक्षिण एशिया एक महाद्वीप से छोटा है, लेकिन विशालता तथा बाकी एशिया में समुद्रों और पहाड़ियों तथा पर्वतों से बटे होने के कारण इसे क्या कहा जाता है? उपमहाद्वीप कहा जाता है। दक्षिण एशिया जो है एक महा छोटा सा महा उपमहाद्वीप है, लेकिन इसका जो विशालता है यानी कि एशिया से समुद्र और पहाड़ी पर्वतों से जो अलग होने के कारण इसे क्या कहा जाता है? उपमहाद्वीप भी इसे कहा जाता है। ठीक है, आगे हम देखते हैं, यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण चीज़ है, देखते हैं। गंगा और इसकी सहायक नदी सोन। गंगा की सहायक नदी क्या है? सोन। गंगा गंगा के दक्षिण में नदियों के आसपास प्राचीन काल में मगध, जो कि वर्तमान बिहार में है, यहाँ पे एक मगध साम्राज्य का विकास हुआ था। इसके शासक बहुत ही शक्तिशाली थे और उन्होंने विशाल राज्य की स्थापना की।
और इस तरह के कई हिस्सों में भी, यानी कि भारत में भी कई हिस्सों में ऐसे राज्यों की स्थापना उस समय हुआ था। तो चलिए आगे हम अब हम देखेंगे भारत का नाम भारत कैसे पड़ा और किस तरह से इंडिया और भारत दो महत्वपूर्ण नाम जो हमारे देश का है वो कैसे पड़ा। तो देश का नाम हम देखेंगे, ठीक है, यहाँ देश का नाम, ठीक। अपने देश के लिए प्रायः हम इंडिया शब्द का प्रयोग करते हैं और भारत शब्द का दो नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द किससे निकला? इंडस से निकला, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। इंडिया शब्द किससे निकला? इंडस। इंडस क्या है? एक वैली है, नदी है, सिंधु नदी है। और इंडस से निकला इंडिया शब्द, इंडस से निकला, जिसे संस्कृत में क्या कहा जाता है? सिंधु कहा जाता है। अपने एटलस में ईरान और यूनान का पता लगाओ, यानी कि ईरान और यूनान का हम पता लगाते हैं। थोड़ा थोड़ा मैप हम आपको दिखा देते हैं और उसके बाद आगे हम चर्चा करेंगे। देखते हैं इसमें है कि नहीं ईरान और यूनान। यहाँ पे आप देखेंगे ईरान और यूनान इस मैप में नहीं है। आप मैप खोल के देख सकते हैं, उत्तर पश्चिम में ईरान और यूनान है। यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे कहा जाता है ईरान और यूनान के बारे में पता लगाने के लिए 2500 वर्ष पूर्व, यानी 2500 वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर, यानी कि जो ईरानी और यूनानी थे कहाँ से आए तो उत्तर पश्चिम। अभी भी आप देखेंगे उत्तर पश्चिम में ईरान पड़ता है। आने वाले ईरानियों यूनानियों ने सिंधु को हिंदोस, यानी सिंधु जो था उसको क्या कहा था कि हिंदोस अथवा इंदोस, इस नदी के पूर्व में स्थित भूमि को ही इंडिया कहा था, जो कि यूनानी और ईरानी उत्तर पश्चिम से आए थे 2500 वर्ष पूर्व। इन्होंने ही सिंधु को क्या कहा था कि सिंधु को हिंदोस अथवा इंदोस कहा, और इसके पूर्व में स्थित, इस नदी के पूर्व में स्थित भूमि प्रदेश को क्या नाम दिया था? इंडिया नाम दिया था। किसने नाम दिया था? उत्तर पश्चिम से आने वाले ईरानियों और यूनानियों ने। अब हम इंडिया नाम समझ गए कि इंडिया, भारत का नाम इंडिया, इंडिया कैसे पड़ा। और आगे हम देखते हैं भरत, यानी भारत कैसे नाम पड़ा। तो यहाँ पे देखेंगे भरत नाम का भी प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों की एक समूह के लिए किया जाता था, किया जाता था। भरत नाम का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? उत्तर पश्चिम में जो लोग रहते थे एक ग्रुप में, समूह में, झुंड में रहते थे, उनके लिए किया जाता था। इसका उल्लेख संस्कृत की आरंभिक कृति ऋग्वेद में मिलती है।
जो संस्कृत की आरंभिक कृति है उसमें हमें मिलती है कि उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों की एक समूह के लिए भरत नाम का प्रयोग किया जाता था। ये कृति कितनी पुरानी है? पैंतीस सौ वर्ष पुरानी है। बाद में इसका नाम भारत के रूप में यानी देश के रूप में किया जाने लगा। ये छोटी सी बात रही और आगे हम देखते हैं, चलिए देखते हैं। अब पांडुलिपि के बारे में हम थोड़ा जानेंगे और अतीत के बारे में कैसे जानते हैं, हम कैसे पता लगाते हैं, थोड़ा पांडुलिपि के बारे में पता कर लेते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं। यह पांडु तारपत्रों से बनी तारपत्रों से बनी पांडुलिपियों का एक पृष्ठ है। यहाँ पे आगे हम दिखाएंगे आपको तारपत्रों से एक बनी पांडुलिपि। ये देखिए आप, तारपत्रों से बना एक पांडुलिपि है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहीं से एक तार के द्वारा इसको यानी कि बांध दिया जाता था एक सिस्टम से और उस पर कुछ लिखा जाता था उस समय। तो आगे हम देखते हैं क्या लिखा है। यह पांडुलिपि लगभग एक हज़ार वर्ष पहले लिखी गई थी। कितने वर्ष पहले लिखी गई थी? एक हज़ार वर्ष, एक हज़ार वर्ष पहले लिखी गई थी। किताब बनाने के लिए तार के पत्तों को काटकर उनको अलग-अलग हिस्सों में बांध दिया जाता था। किताब बनाने के लिए क्या किया जाता था? तार के पत्तों को काटकर उनके अलग-अलग हिस्सों में एक साथ बांध दिया जाता था। और ये तार का पत्र कहाँ से मिलता था? भुज पेड़ की छाल से बनी ऐसी ही एक पांडुलिपि को तुम यहाँ देख सकते हैं। जो भुज का पेड़ होता था उसी के छाल से ये तारपत्र बनता था। आगे हम चर्चा करेंगे कैसे ये पांडुलिपि बनता था। आइए हम देखते हैं अतीत के बारे में कैसे जानें, तो इसी से हमें पता चलेगा पांडुलिपि भी कैसे बनता था। अतीत की जानकारी हम कई तरह से प्राप्त कर सकते हैं। इसमें से एक तरीका अतीत में लिखी गई पुस्तकों को पढ़ना, ठीक है। जैसे हम अतीत के बारे में जानकारी अगर लेना चाहते हैं तो हम उस समय की पुस्तक पढ़ेंगे और और ज़्यादा हम जानकारी लेना चाहते हैं धार्मिक भी पुस्तक हम पढ़ सकते हैं। और उस समय जो बहुत बड़े विद्वान या वैज्ञानिक थे या जो नाटककार थे वो क्या लिखते थे उस समय, उनके बारे में भी हमें पता चलेगा, उससे भी हम जानकारी ले सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे स्रोत हैं जिससे हम अतीत के बारे में जानकारी ले सकते हैं। आर्कियोलॉजिकल सोर्स है, उससे भी हमें अतीत के बारे में जानकारियाँ मिल सकती है। विदेशी यात्रियों का विवरण भी उससे भी हमें पता चलता है। तो देखते हैं आगे, ये पुस्तकें हाथ से लिखी होने के कारण क्या कहा जाता था? इसे पांडुलिपि कहा जाता था। हाथ से लिखे होने के कारण इसे पांडुलिपि कहा जाता है। अंग्रेजी में पांडुलिपि के लिए प्रयुक्त होने वाला मैन्यूस्क्रिप्ट प्रयुक्त होने वाला जो शब्द था वो मैन्यूस्क्रिप्ट था। पांडुलिपि के लिए अंग्रेजी में जो शब्द प्रयोग होता था वो क्या था? मैन्यूस्क्रिप्ट। और लैटिन में, लैटिन शब्द में मैन्यू, लैटिन शब्द में क्या कहा जाता था? मैन्यू, जिसका अर्थ होता था, होता था हाथ से निकलना, हाथ से निकलना यानी हाथ से जो लिखा जाता हो, ठीक है। ये पांडुलिपियाँ, ये पांडुलिपियाँ प्रायः तारपत्रों, ये पांडुलिपियाँ जो होता था, यहाँ पे अब देखेंगे, ये जो पांडुलिपि होता था ये प्रायः तारपत्रों, तारपत्रों और हिमालय क्षेत्र में उगने वाले भुज नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से भोजपत्र पर लिखी जाती थी। यानी कि ये जो तारपत्र होता था, हिमालय क्षेत्र में उगने वाला कौन सा पेड़ था? भुज नामक पेड़। ये क्वेश्चन बार बार आता है, किस पेड़ से भोजपत्र तैयार किया जाता था? भुज नामक पेड़ से। ये कहाँ उगता था? हिमालय क्षेत्र में उगता था। तो आप जरूर इसे ध्यान रखें, इसे बार बार क्वेश्चन पूछा जाता था और विशेष तरीके से भोजपत्र पर ही लिखा जाता था, ठीक है। और ये पांडुलिपियाँ हो गया, ये तारपत्र एक सैंपल आप देख सकते हैं, ठीक है। आगे हम देखते हैं इसके कुछ महत्वपूर्ण चीज़। और यहाँ पे देखेंगे इतने वर्षों में, यहाँ पे थोड़ा देखते हैं, इतने वर्षों में कई पांडुलिपियों ने कीड़ों ने खा लिया, कई हजार वर्ष पहले पुरानी की बात है, इसलिए उस समय उतने रखने की व्यवस्था नहीं थी। और अभी के समय जैसे हमें, हमारे पास बहुत सारी ऐसी सुविधाएँ उपलब्ध है जो कि हम किसी भी चीज़ को एक अच्छे तरीके से स्टोर कर सकते हैं, उसको रख सकते हैं कई हज़ार वर्षों तक। उस समय इतनी हमारे पास व्यवस्था और सुविधा टेक्नोलॉजी नहीं था। फिर भी ऐसी कई पांडुलिपियां आज भी उपलब्ध है। प्रायः ये पांडुलिपियां मंदिरों, विहारों में प्राप्त होता है। इन पुस्तकों में धार्मिक मान्यताओं, व्यवहारों, राजा के जीवन, औषधि और विज्ञान आदि सभी प्रकार के विषयों की चर्चा मिलती है। इनके अतिरिक्त महाकाव्य, कविताएँ, नाटक इनमें से संस्कृत में लिखे मिलते हैं। बहुत सारे हमें चीज़ पांडुलिपि से मिलते हैं। धार्मिक मान्यताओं के बारे में, वहाँ के जो लोग रहते थे उनके व्यवहार कैसा था, राजा का जीवन क्या था, औषधि विज्ञान के बारे में जानकारी भी मिलता है। और इसके अतिरिक्त महाकाव्य, कविता, नाटक भी हमें उससे जानकारी मिलता है। इसमें से कई संस्कृत में लिखे मिलते हैं, जबकि अन्य प्राकृत और तमिल ये भी भाषा में लिखा हुआ मिलता है। प्राकृतिक भाषा आम लोगों की उस समय भाषा थी, ठीक है। यह हमेशा पूछ लिया जाता है, प्राकृतिक भाषा उस समय के लोगों की, आम लोग, आम लोगों की भाषा क्या थी? प्राकृत थी। और कई नाटक जो कि संस्कृत में लिखे मिले हैं और प्राकृत तमिल भाषा में भी लिखे मिले हैं।
अब ये देखते हैं 2550 वर्ष, लगभग 2250 वर्ष पुराना यह अभिलेख, ये आप देख सकते हैं 2250 वर्ष पुराना वर्ष पुराना यह अभिलेख वर्तमान कंधार, ठीक है, कंधार जो अफ़गानिस्तान का एक शहर है, अफ़गानिस्तान का एक कंधार शहर है, जहाँ पे विमान हाईजेक भी हुआ था और यहीं कंधार ले गया, ले जाया गया था तालिबानों के द्वारा। तो भारतीय विमान उस समय हाईजेक हुआ था और इसी शहर में ले जाया गया था तालिबानियों के द्वारा। यहीं से एक अभिलेख प्राप्त हुआ है, 2200 वर्ष पुराना अभिलेख है। अभिलेख अशोक नामक जो अशोक नामक जो शासक था उसी के आदेश पर उत्कीर्ण करवाया था, ठीक है। ये एक छोटी सी बात रही। पच्चीस पचास सौ बाईस सौ पचास वर्ष पुराना यह अभिलेख वर्तमान का अफगानिस्तान के कंधार से प्राप्त हुआ और किसके आदेश पर उत्कीर्ण करवाया गया था? अशोक जो उस समय के सम्राट थे, उसी के आदेश पर ये उत्कीर्ण करवाया गया था। आगे हम देखते हैं कुछ इसमें महत्वपूर्ण चीज़ है। यहाँ पे देखेंगे यह अभिलेख इस क्षेत्र में प्रयुक्त होने वाले यूनानी अरमाइक नामक दो अभिलेख दो भिन्न लिपियों तथा भाषाओं में है। यानी कि यह अभिलेख जो है इस क्षेत्र में प्रयुक्त होने वाली यूनानी और अरमाइक नामक दो भिन्न लिपि था और तथा भाषा था, उसी में ये मिला है। जबकि वहाँ पे उस समय आम लोगों की भाषा क्या थी? प्राकृत भाषा थी। आगे हम देखेंगे जो इम्पोर्टेंस है उसी पर हम चर्चा करेंगे। आप और मेरे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और इससे के मोटिवेशन भी मिलेगा और बहुत सारे वीडियो आगे हम डालने वाले हैं, आप ज़रूर दोस्तों तक शेयर करें और आपको CTET एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलिए देखते हैं आगे। चीन नगर से ये प्राप्त पात्र है, ठीक है, ये देख सकते हैं उस समय प्राप्त हुआ था पात्र और सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व ये प्राप्त हुआ था। एक पुराना चांदी का सिक्का भी यहाँ पे है, यहाँ पे देखेंगे ये दाएं साइड में एक चांदी का सिक्का है जो सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व, इस सिक्कों का प्रयोग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व हुआ करता था। इस सिक्के का प्रयोग कब हुआ करता था? 2500 वर्ष पूर्व। आज के समय से आप तुलना कर सकते हैं कि 2500 वर्ष पूर्व किस तरह हमें हमारा सभ्यता अभी के समय से भिन्न था। उस समय कैसी सभ्यताएँ थी, कैसे मान्यता थे, वहाँ के लोग कैसे रहते थे, वहाँ पे देखिए सिक्का कितना डिफरेंस था और अभी आप देखेंगे सिक्कों में बहुत सारे अंतर आ गया है। तो ये हमें History पढ़ने के लिए एक तरह से उत्साहित भी करती है। हम पुराने चीज़ के बारे में भी जानते हैं और उससे पुराने चीज़ों से नई चीज़ आप जब रिलेट करेंगे तो आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा और बहुत सारे आपका सवाल का आंसर भी मिल जाएगा। तो इसलिए History भी, History काफ़ी रोचक सब्जेक्ट है, इसमें इसको पढ़ने में बोरिंग नहीं होनी चाहिए। तो चलिए आगे हम देखते हैं पुरातात्विक विद के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। पुरातात्विक विद कैसे यानी कि अपने सोर्स के इस्तेमाल करके उसको, उससे नई नई चीज़ खोजते हैं। पुरातात्विक विद जो होते हैं जानवरों, चिड़ियों, मछली की हड्डियों भी ढूंढते हैं। इनसे यह जानने में मदद मिलती है कि अतीत में लोग क्या खाते थे, ठीक है, उनसे ये, उनको ये पता चलता है अतीत में लोग क्या खाते हैं। वनस्पतियों के अवशेष बहुत मुश्किल से बचे हैं। आप देखेंगे वनस्पति जो है अभी भी आप रखेंगे तो महीने दो महीने के बाद धीरे धीरे वो गल जाता है, सड़ जाता है और मिट्टी में मिल जाता है, जिससे इसका अवशेष बहुत कम ही बचा है। के दाने अथवा लकड़ी के टुकड़े जल जाते हैं तो वे जले हुए रूप में बचे हुए रहते हैं। जो अन्न का दाना होता है और लकड़ी का जो टुकड़ा होता है वो जो जल जाता है तो वो भी बचा हुआ रहता है। इससे भी हमें बहुत सारी चीज़ यानी पुरातात्विक विदों को जानकारी मिलती है उस समय के बारे में। तो चलिए आगे हम देखते हैं, हम देखते हैं तिथियों के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे तिथि के बारे में देखेंगे 2000 या इसी तरह के कोई और वर्ष बताओगे, यानी कि आगे बताया गया है वर्ष की यह गणना ईसाई धर्म प्रवर्तक ईसा मसीह के जन्म की तिथि से की जाती है। अतः 2000 वर्ष कहने का तात्पर्य है ईसा मसीह के जन्म के 2000 वर्ष बाद। अगर आप 2000 वर्ष कह रहे हैं तो मतलब ईसा मसीह के जन्म के 2000 वर्ष बाद। ईसा मसीह के जन्म के पूर्व की सभी घटनाएँ ईसा से पहले कहलाती है, ईसा पूर्व कहलाती है, ठीक है, ईसा पूर्व कहलाती है। आप देखेंगे हिंदी में इसे लिखा जाता है। और इस पुस्तक में 2000 को अपना क्या माना गया है, आरंभिक बिंदु माना गया है। वर्तमान से पूर्व की तिथियों का उल्लेख हम करेंगे, वर्तमान से पूर्व की तिथियों का उल्लेख किया जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं थोड़ा, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये पूछा भी जाता है कई बार एग्ज़ाम में, तो आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आपको काफ़ी हेल्प करेगा, तो आप ज़रूर टेंशन नहीं लें और ज़रूर इस वीडियो को देखें, उसमें भी काफ़ी हेल्प करेगा।
तो बीसी का मतलब क्या होता है और इसका यानी कि बी, इसको डिटेल्स में हम चर्चा करेंगे। बीसी हिंदी में ईसा पूर्व, इसको शॉर्ट में लिखा जाता है, इसको हिंदी में ऐसे लिखा जाता है बिफोर क्राइस्ट, और ईसा पूर्व भी लिखा जाता है। इसको बीसी का फुल फॉर्म क्या हो गया, बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व, ठीक है। कभी-कभी तुम तिथियों से पहले एडी भी लिखा हुआ रहता है, एडी भी लिखा होता है। इसका मतलब क्या होता है, एनोडोमनी। एनोडोमनी मतलब दो लैटिन शब्द से बना है तथा इसका तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म के पहले, यानी कि इसका क्या तात्पर्य होता है, इसका तात्पर्य होता है कि ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से, यानी कि एनोडोमनी का मतलब, एडी का मतलब क्या होता है, ईसा मसीह के जन्म, जन्म के वर्ष से, ठीक है। कभी एडी के जगह सीई, अब यहाँ आप देखेंगे कभी एडी के जगह सीई और बीसी के जगह पर बीसीई का भी प्रयोग होता है। तो हम देखेंगे बीसीई का मतलब क्या होता है, सीई का मतलब क्या होता है, कॉमन एरा, ठीक है, और बीसीई का मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा। बीसी का मतलब क्या होता है, बिफोर कॉमन एरा, इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। हम इन शब्दों का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि जो अभी वर्तमान में अधिकांश देश हैं इन्हीं का प्रयोग करते हैं। भारत में तिथियों के रूप, तिथियों के लिए, भारत में तिथियों के इस रूप का प्रयोग लगभग 200 वर्ष पूर्व आरंभ हुआ था। 200 वर्ष पूर्व ही आरंभ हुआ था भारत में तिथियों के ये प्रयोग। कभी-कभी अंग्रेजी में बीपी का, बीपी अक्षरों का भी प्रयोग किया जाता है। इसका मतलब क्या होता है, बीपी अक्षरों का भी प्रयोग किया जाता है, तो इसका मतलब होता है बिफोर प्रेजेंट, यानी वर्तमान से जो पहले, वर्तमान में जो घटना हुई उससे पहले के बाद उसके बारे में बताया जाता है। तो ये छोटी सी बात रहे। तो ये चैप्टर आज समाप्त कंप्लीट हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगेगा आप ज़रूर कमेंट करके हमें बताएं, और ज़रूर आप Channel को सब्सक्राइब और शेयर करें और अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। जो क्लास सिक्स के स्टूडेंट हैं उन तक भी पहुंचाइए, क्योंकि मेरा पर्पस है कि हर व्यक्ति को फ्री में शिक्षा मिलनी चाहिए। हम यहीं पर समाप्त करते हैं और कुछ महत्वपूर्ण तिथियां हैं आप ज़रूर याद रखिएगा, और आगे हम नेक्स्ट लेसन लेके आएंगे। जैसे केसी का आरंभ कब हुआ था, 8000 वर्ष पहले, 8000 वर्ष पूर्व हुआ था। और उसके बाद सिंधु सभ्यता के प्रथम नगर 4700 वर्ष पूर्व हुआ था। गंगा घाटी के नगर 2500 वर्ष पूर्व हुआ था, ठीक है। तीन चीज़ काफ़ी महत्वपूर्ण तिथियाँ, 8000 वर्ष पूर्व और 4700 वर्ष पूर्व और 2500 वर्ष पूर्व। तो चलिए यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you so much.